Hello friends, Ram Ram आप सभी को, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel में। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ Diwali special chocolate milk barfi. मिठाई की दुकान पर होती है ना, नीचे से वाइट ऊपर से ब्राउन कलर की, बिल्कुल उसी तरह से बच्चे हो या बड़े हम सभी को बहुत पसंद आती है। तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं इस रेसिपी को। यहाँ सबसे पहले हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे। इसमें मैंने लगभग आधा कप घी लिया है। घी को हम अच्छे से पिघलने देंगे। अच्छे से हमारा घी पिघल चुका है तो इसी में मैं डाल दूंगी आधा कप दूध। दूध को, दूध और घी को दोनों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें मैं डाल दूंगी मिल्क पाउडर, क्योंकि आज की जो बर्फ़ी बनाने वाली हूँ मैं वह मिल्क पाउडर से ही बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो कप मिल्क पाउडर ले लिया है। मिल्क पाउडर को थोड़ा थोड़ा डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि उसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, अच्छे से मिक्स हो जाए। और आप बाज़ार की मिलावट मिठाइयों से बचिए और आप चाहे तो मिल्क पाउडर से ढेरों मिठाइयाँ बनाइए घर पर ही। तो इसे हम लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे, बढ़िया से हम मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। ऐसा बिल्कुल मत समझिए कि हम मिठाई अच्छी नहीं बनेगी, बिल्कुल मावे की तरह ही हमारी मिठाई यह तैयार हो जाएगी और बहुत ही स्वादिष्ट होती है मिठाई। लगातार चलाते रहेंगे हम, इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा मिक्स गाढ़ा हो चुका है। तो इसी में मैं डाल दूंगी तीन चौथाई कप चीनी। चीनी लीजिए, मिक्सी में पीसिए और उसका पाउडर बना लीजिए। तो मैंने यहाँ चीनी का पाउडर बना लिया है मिक्सी में पीस के। तीन चौथाई यानी पाँच से छः चम्मच शक्कर लिए मैंने। शक्कर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो हम चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हमने अभी चीनी डाली है। तो इसी तरह लगातार चलाते हुए हम मिक्स करेंगे क्योंकि हमने चीनी डाली है तो चीनी को घुलने में टाइम लगता है। तो इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। बिल्कुल मीडियम लो पे ही हमें पकाना है। लगभग मुझे दो से तीन मिनट और पकाना है। तो हम इसे अच्छे से और पकाएंगे, मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाए। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप ज़रूर ज़रूर बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी क्योंकि यह चॉकलेट मिल्क बर्फ़ी है, बहुत ही टेस्टी लगती है क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद आएगी। घर में रखे सामान से ही बन जाती है, सिंपल चार चीज़ों से ही बन गई हमारी यह चॉकलेट मिल्क बर्फ़ी। तो देखिए हमारा मिक्स बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो हम इसे दो हिस्सों में बांट लेंगे। तो यहाँ मैंने थाली पे पहले ही घी से ग्रीस कर लिया था, तो इस तरह से इस पे थाली पे हम फैला लेंगे। आप चाहे तो बर्फ़ी वाली ट्रे में भी जमा सकते हो। तो मैंने यहाँ जो अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम मैंने यहाँ एक बड़ा चम्मच कोको पाउडर लिया है। तो कोको पाउडर को भी हम अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे क्योंकि कढ़ाई अभी गर्म है, गैस को हमने ऑफ कर दिया है। तो इसी में हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि उतना बढ़िया कलर नहीं आया है तो आप उसमें थोड़ा सा कोको पाउडर और ऐड कर सकते हो। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं हो तो आप उसमें चॉकलेट को क्रश करके भी डाल सकते हो। तो ये लीजिए हमारा मिक्स तैयार हो चुका है। हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसे भी हम अच्छे से फैला लेंगे।
हम यहाँ पर दूसरी लेयर्स को भी अच्छे से प्लेट में फैला लेंगे। तो हमने इसी तरह से अच्छे से फैला लेंगे। आप चाहे तो ट्रे में भी इसे जमा सकते हो। तो इसी तरह से हमने अच्छे से फैला लिया है। अब साथ ही मैं यहाँ लगा रही हूँ, देखिए हमने अच्छे से फैला लिया है। मैं यहाँ पे लगा रही हूँ चांदी की परत से इस तरह से सजा रही हूँ। आप अपने मन चाहे तरीके से डेकोरेट कर सकते हो। तो यहीं पे देखिए कितनी बढ़िया लग रही है हमारी चॉकलेट मिल्क बर्फ़ी। साथ ही मैं यहाँ पे थोड़े बारीक कटे पिस्ता और बादाम से इस तरह से सजा रही हूँ। आप अपने मनचाहे तरीके से सजा सकते हो। तो देखिए बहुत ही बढ़िया हमारी मिल्क चॉकलेट मिल्क बर्फ़ी तैयार हुई है। आप ज़रूर ज़रूर बनाइए, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। ये लीजिए हमारी चॉकलेट मिल्क बर्फ़ी बिल्कुल तैयार है। देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है, बिल्कुल वैसे दिख रही है जैसे मार्केट में मिलती है ना वैसे। खाने में तो बहुत बहुत टेस्टी है। आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मैं आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचा सकूं। Thank you.